नवरत्न शेयर डिस्कस करने का हमारे रिसर्च डेस्क से हमारे साथ दुबे जी आ चुके हैं वो नौ stocks लिस्ट लेके जो आपके रेडार पे होने चाहिए। Good morning Sharad.
मॉर्निंग। तो सबसे पहले ऑफकोर्स Q3 updates focus में रहने वाला है। बात करें Titan की तो यहाँ पे देखें तो strong set of quarterly update आया है। रेवेन्यू 20 परसेंट के ऊपर आया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और ये ज्वेलरी सेगमेंट के लिए भी है, ऑलमोस्ट 21 परसेंट का ग्रोथ आया है। लेकिन अगर कंजम्पशन नेम्स की बात करें तो यहाँ पे थोड़ी सी वीक देखने मिली है और Marico की देखें तो वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। जो डोमेस्टिक वॉल्यूम्स हैं वो लो सिंगल डिजिट्स में आए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और पैराशूट कोकोनट ऑयल के जो वॉल्यूम सेल्स हुए वो भी इम्पैक्ट हुए हैं। तीसरा स्टॉक रहेगा GCPL, weak set of numbers आए हैं और ओवरऑल जो ऑर्गेनिक बिजनेस की ग्रोथ है वो भी मिड सिंगल डिजिट में आई है और इसका जो रेंज है रफली थ्री टू सिक्स परसेंट हो सकता है। लैटम बिजनेस जो उनकी लैटिन अमेरिका की बिजनेस है वो भी इम्पैक्टेड हुई है, ये कंपनी का कहना है। अब Q3 updates के बाद चौथा ग्रुप ऑफ stocks रहेगा बायबैक के ऊपर। आज बजाज ऑटो और चंबल फर्टिलाइजर्स का जो है इंपॉर्टेंट बोर्ड मीट हो सकता है जहां पे बायबैक की डिटेल्स अनाउंस हो सकती हैं, तो इस पे ज़रूर फोकस रखिएगा। ONGC यहाँ पे एक पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो देखने मिल सकता है। यहाँ पे कंपनी ने जो है पहला बार ऑयल प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया अपनी केजी डाउन 98/2 ब्लॉक में और याद रखिएगा ये जो प्रोजेक्ट्स है फाइनल फेजेस में है और जो कंप्लीशन होने वाली है ओवरऑल वो जून 2024 को होगा। तो एक टाइप से पॉजिटिव रिएक्शन है हो सकता है स्टॉक में। वही Federal Bank के बारे में बात करें तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आई है। आरबीआई ने कहा है बैंक को कि दो और नाम दिए जाएं जो पोजीशन जो होल्ड कर सके एमडी और सीईओ के, लेकिन जो करंट जो सीईओ और एमडी है श्याम श्रीनिवासन, वहाँ पे बैंक ने लिखा है कि उनको जो है एक्सटेंशन की बात हो रही थी दो साल के लिए, तो आरबीआई ने कहा है कि दो और नए नाम लगाएं। तो टाइप से थोड़ी सी नेगेटिव न्यूज़ फ्लो देखने मिल सकती है। Shyam Metalics, ये जो स्टॉक थी हमारे खबर सेगमेंट में भी हमने कहा था कि क्यूआईपी इशू में इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्ट की अच्छी जो है डिमांड देखने मिली और यहाँ पे अगर बड़े दिग्गज नाम की बात करें तो सिटी ग्रुप, मॉर्गन स्टैनली और strong domestic mutual fund house है जैसे कि Bandhan mutual fund, Tata AIA ने जो है इसमें प्रवेश किया है और लगभग 1385 करोड़ रुपीस जो है क्यूआईपी इशू के जरिए रेज किया गया है। हमारा आठवां स्टॉक वो है बिग बोल्ड ब्रोकरेज, फोकस में रहेगा Sula Vineyards. Of course last session में स्टॉक में एक अच्छी तेज़ी भी देखने मिली थी और सीएलएसए ने एक अपग्रेड किया है, Target Price बढ़ा दिया है और ऑफकोर्स 571 पहले था, अब बढ़ा के 863 कर दिया है और जो रेटिंग है वो अब जो है अपग्रेड कर दिया बाय पे, पहले आउट परफॉर्म था। और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ फ्लो वही है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो रीइंस्टेट कर दिया जो सब्सिडी वाइन प्रोड्यूस होती है और महाराष्ट्र में ही बिकती है और देखा जाए तो one of the largest revenue contribution जो है Sula Vineyards का महाराष्ट्र में ही है। और आखिरी स्टॉक जो खबर सेगमेंट पे है वो रहने वाला है हमारा केमप्लास्ट सनमार। यहाँ पे जो है बज़ है कि जो सीएसएम एडिशनल कैपेसिटी है, जो सीएसएम बेसिकली आपका कस्टम सिंथेसिस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, उसकी जो फेज़ टू है वो मार्च तक जो है ऑपरेशनल हो सकती है। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में इसके रेवेन्यूज़ में स्ट्रेंथ देखने मिल सकता है और एक हज़ार करोड़ का रेवेन्यू एक्सपेक्टेड है एफ वाई ट्वेंटी सेवन में, तो री रेटिंग देखने मिल सकती है स्टॉक में। तो केमप्लास्ट सनमार को खबर के तौर पे ज़रूर अपने रडार में रखिए।
ये कलर बार नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया शरद ये stocks लेके आने।